तो सबसे हमारा पहला vacancy है nuclear power corporation of India limited. इसके लिए भारत के सभी राज्य वाले अप्लाई कर सकते हैं। ये जो विज्ञापन है वह है आईटीआई ट्रेड वालों के लिए, जिसका एक वर्ष का प्रशिक्षण रहेगा वह राजस्थान के कोटा में। तो इसका जो आवेदन करने का डेट है वो पच्चीस आठ दो हज़ार इक्कीस है और आवेदन करने की अंतिम तारीख तेरह नौ दो हज़ार इक्कीस है। और आवेदन को आप लोग प्रिंट आउट कर सकते हैं सत्ताईस नौ दो हज़ार इक्कीस से। तो चलिए विस्तार से देखते हैं। पूरी जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। अगर कोई व्यक्ति हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो स, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि ऐसे लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की जानकारी आपको डेली मिल सके। तो यहाँ पे दिया है ट्रेड का नाम। ट्रेड का नाम में सबसे पहले फिटर है जो तीस पोस्ट के लिए निकला है। उसके बाद टर्नर है चार पोस्ट के लिए, मशीनिस्ट है चार पोस्ट के लिए, इलेक्ट्रीशियन है तीस पोस्ट के लिए, इलेक्ट्रीशियन मैकेनिक है तीस पोस्ट के लिए, वेल्डर है चार वर्ष के लिए और कंप्यूटर ऑपरेटर प्रोग्रामिंग है पाँच पोस्ट। ठीक है, इसका जो मासिक वेतन मिलेगा वो सात हज़ार सात सौ मिलेगा, जिसके पास एक वर्ष का आईटीआई का सर्टिफिकेट होगा, और जिसके पास दो वर्ष का आईटीआई का सर्टिफिकेट होगा उसको आठ हज़ार आठ सौ पचपन रुपये मिलेगा। ठीक है, और अगर वायु सीमा की बात करें तो वायु सीमा हमारा चौदह वर्ष से कम नहीं होना चाहिए और चौबीस वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। इसमें गवर्नमेंट की तरफ से जो S T S C O B C को छूट मिलता है वो मिलेगा। एस टी एस वालों के लिए पाँच वर्ष और ओ बी सी वालों के लिए तीन वर्ष। ठीक है, और इसका जो अप्रेंटिस की अवधि रहेगा एक वर्ष के लिए, मतलब एक साल के लिए आप लोगों को प्रशिक्षण दिया जाएगा, उसके बाद आपको वहीं पे जॉब लगा दिया जाएगा। ठीक है, टोटल टोटल विज्ञापन की बात करें, टोटल टोटल पद की बात करें तो एक सौ साठ पद निकल के आया है। ठीक है, इसमें दिया गया है। चलिए देखते हैं अब इसका शैक्षणिक योग्यता, जैसे कि fitter, turner, machinist, electrician, electronic mechanics, welder, computer operator एवं प्रोग्रामिंग असिस्टेंट, सभी ट्रेड में आईटीआई उत्तीर्ण होना, उत्तीर्ण प्रमाण पत्र अनिवार्य है। प्रशिक्षण के स्थान हमारा रहेगा नाभिकीय प्रशिक्षण केंद्र एनटीसी रावत भाटा राजस्थान, साइट डाक अणुशक्ति three zero double three zero three via Kota Rajasthan. वहाँ पे प्रशिक्षण दिया जाएगा, उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे जॉब मिल जाएगा। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं हमारा शारीरिक योग्यता एवं मापदंड की। तो शारीरिक योग्यता ये है कि किसी प्रकार के व्यक्ति को कोई भी रोग ना हो। ठीक है, अगर और इसका ऊंचाई की बात करें तो ऊंचाई में हमारा एक सौ सैंतीस सेंटीमीटर से अधिक और वजन 25 किलोग्राम से अधिक और सीना तीन दशमलव सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए, सीने के आकार को छोड़कर।
ठीक है, दृष्टि की बात करें तो आँख में कोई कमजोरी नहीं होना चाहिए। ठीक है, और यहाँ पे दिया गया है कि टिप्पणी में चयनित उम्मीदवार को ट्रेड अप्रेंटिस के रूप में लेने से पूर्व साक्षात प्रतिकारी द्वारा विधि विनिर्धारित चिकित्सा परीक्षण उत्तीर्ण करना होगा। मतलब मेडिकल टेस्ट के मेडिकल टेस्ट भी होगा, उसमें पास होना अनिवार्य है। चयन की प्रक्रिया आप लोग का आईटीआई के अंकों के प्राप्त के आधार पर लिया जाएगा, मतलब आईटीआई में जितना ज़्यादा परसेंट आएगा उसको पहला लिया जाएगा। ठीक है, क्लियर। चलिए आगे देखते हैं, आगे बात करते हैं इसका आवेदन करने के लिए। आवेदन आप लोग ऑनलाइन अप्लाई करना है, जैसे कि W dot apprenticeship dot O R G dot com में जाकर, और इसका आवेदन करने का तिथि है पाँच आठ दो हज़ार इक्कीस से तेरह नौ दो हज़ार इक्कीस के बीच में, और इसके लिए कोई फॉर्म फीस नहीं लगेगा। क्लियर है। और यहाँ पे दिया गया है कि ऑनलाइन आवेदन के प्रिंट आउट की प्रति आवेदन पर अभ्यर्थी हस्ताक्षर एवं मूल फोटो चिपकाया गया हो, सभी आवश्यक दस्तावेज दो की पॉइंट नंबर दो में दर्शाया गया है। साथ ही सत्ताईस नौ दो हज़ार इक्कीस को सत्रह बजे या इससे पहले निम्न पते पर पहुंचाना है। यहाँ पे पता दिया है, इस पते में आपको पहुंचना है। सबसे पहले फॉर्म को फिलअप कर लेना है तेरह तारीख तक, उसके बाद सत्ताईस तारीख तक इस पते पे आपको फॉर्म को प्रिंट आउट करके पहुंचाना है। क्लियर है। आगे देखते हैं। आगे यहाँ पे दिया है अभ्यर्थियों को उसमें प्रमाण पत्र में स्वयं का अटेस्टेड होना अनिवार्य है और जन्म प्रमाण पत्र के लिए दसवीं की अंकसूची जरूरी है और आईटीआई प्रमाण पत्र की सर्टिफिकेट जरूरी है। क्लियर है। तो इस वीडियो में और यहाँ पे दिया है कि हाल ही में खिंचाया गया पासपोर्ट फोटो चार छः पासपोर्ट लगेगा। तो इस तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। ऐसे लेटर government job की जानकारी पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल के साथ बने रहिए। दूसरा vacancy हमारा the new India assurance insurance company limited की तरफ से, ठीक है। इसके लिए टोटल vacancy निकल, इसके लिए टोटल पोस्ट निकल कर आया है वो है तीस, तीन सौ पोस्ट निकल के आया है, जिसमें से एससी वालों के लिए छियालीस है, एसटी वालों के लिए बाईस है, ओबीसी वालों के लिए इक्यासी है और ईवीएस वालों के लिए तीस है, यूआर के लिए एक सौ इक्कीस है। इसमें से पीडब्ल्यूडी की बात करें तो एचआई वाले के लिए चार है, वीआई वालों के लिए तीन है, ओसी वालों के लिए तीन है और आईडी एमवीएल के लिए सात है। अगर यहाँ पे बात करें इसकी लास्ट जो फॉर्म भरने के लिए जो डेट है वो एक अक्टूबर, एक सितंबर से इक्कीस सितंबर के बीच में रहेगा और इसका जो ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा वो अक्टूबर में होगा, ठीक है। और इसका जो सेकेंड एग्ज़ाम होगा वो नवंबर में होगा। मतलब सिलेक्शन प्रोसेस बहुत जल्दी जल्दी होने वाला है। अब बात करते अब बात कर लेते हैं इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। अगर एजुकेशन क्वालिफिकेशन बात करें तो यहाँ पे दिया गया है ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन, वो भी सात परसेंट के साथ, और एस टी एस सी और पी डब्ल्यू डी वालों के लिए पचपन परसेंट के साथ उत्तीर्ण होना अनिवार्य है, वो भी तीस नौ दो हज़ार इक्कीस से पहले, ठीक है। चलिए अब इसकी जो पेमेंट मिलेगी उसकी बात कर लेते हैं। इसका जो ट्रेनिंग के दौरान जो पेमेंट रहेगा वो पच्चीस हज़ार मिलेगा और उसके बाद ट्रेनिंग पूरा होने के बाद आपको जो बेसिक पेमेंट रहेगा वो बत्तीस हज़ार सात सौ पंचानवे से बैसठ हज़ार तीन सौ पंद्रह के बीच में रहेगा। अगर एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे दिया गया है टोटल 21 ईयर से मिनिमम 21 ईयर से मैक्सिमम 30 ईयर के बीच में होना चाहिए। और यहाँ पे जो शेड्यूल कास्ट है उसके लिए पाँच ईयर का और ओबीसी वालों के लिए तीन ईयर का और पीडब्ल्यूडी वालों के लिए दस ईयर का और एक्स सर्विस वालों के लिए फाइव ईयर का एज में रिलैक्सेशन मिलेगा। चलिए आगे चलते हैं। इसके लिए जो पहला एग्ज़ाम होगा वो तीन पार्ट में होगा। पहला मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम देना रहेगा, जिसका सबसे पहला इंग्लिश, दूसरा है रीजनिंग और तीसरा है एप्टीट्यूड। तो जैसे कि इंग्लिश लैंग्वेज रहेगा हमारा तीस नंबर का, रीजनिंग रहेगा पैंतीस नंबर का और गणित रहेगा हमारा पैंतीस नंबर का। सभी के लिए सौ क्वेश्चन रहेगा, क्लियर है। और दोनों हमारे हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा, आपको जो पसंद रहेगा उसमें आप दे सकते हैं, क्लियर है। अगर टोटल टाइम की बात करें तो एक घंटे का समय मिलेगा। अगर सेकंड एग्ज़ाम की बात करें तो जो नवंबर में होने वाला है उसके लिए टेस्ट ऑफ रीजनिंग रहेगा, इंग्लिश लैंग्वेज रहेगा, जनरल अवेयरनेस रहेगा और गणित रहेगा। ये भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेगा, टोटल 200 क्वेश्चन रहेगा, इसके लिए दो घंटा मिलेगा, ठीक है। आगे बात करते हैं फेज़ थ्री के लिए, जो है सिर्फ एक नॉर्मल इंटरव्यू के माध्यम से रहेगा, क्लियर है। इंटरव्यू होगा और पेपर वेरिफिकेशन होगा और फाइनल सिलेक्शन में उसके बाद हो जाएगा, ठीक है। जो इंटरव्यू होगा वो पचहत्तर मिनट पच्चीस सेकंड का रहेगा। आगे बात करते हैं इसके एग्जाम सेंटर के बारे में। चलिए अगर एग्ज़ाम सेंटर की बात करें तो हर एक स्टेट के लिए अलग-अलग रहेगा। जैसे कि यहाँ पे दिया है असम, बिहार, चंडीगढ़, तो वहाँ पे जो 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 राज्य है उसका जो बड़े-बड़े सिटी सिटी है वहीं वहाँ पे एग्ज़ाम का सेंटर रहेगा। अगर फॉर्म फीस की बात करें तो यहाँ पे S T S C P W D वालों के लिए सौ रुपये है और बाकी अदर कैंडिडेट वालों के लिए सात सौ पचास है, ठीक है।
All candidate other than the सात सौ पचास application fees the include in meeting charge. Clear है, यहाँ पे मिस्टेक हो गया है। यहाँ पे क्या है, जो सात सौ पचास है वो जनरल और ओबीसी वालों के लिए होगा और एस टी एस सी वालों के और पीडब्ल्यूडी वालों के लिए सौ रुपये रहेगा। ठीक है, सब हर एक राज्य के लिए अलग अलग एग्जाम सेंटर दिया गया है बड़े बड़े सिटी में। उसके बाद अगर सेकंड एग्ज़ाम की बात करें तो उसके लिए भी यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर दिया, दिया रहेगा, जैसे कि छत्तीसगढ़ के रायपुर, दिल्ली के लिए नई दिल्ली, गोवा के लिए पंजाब, ठीक है, पना पन्ना जी, हरियाणा के लिए हिसार, ऐसे करके तो हर एक राज्य के लिए अलग अलग आपको एग्ज़ाम सेंटर मिल जाएगा। अगर अप्लाई करने की बात करें तो ऑनलाइन अप्लाई करना है और यहाँ पे जो फोटोग्राफ रहेगा वो चार दशमलव पाँच से तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर के बीच में रहना चाहिए। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे जो अप्लाई करना है वो यहाँ पे साइट दिया है new India dot com dot in में जाके आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना है, करने के बाद आपको सबमिट करना है और जो रजिस्टर ऑनलाइन अप्लाई फॉर्म में जाना है। फिर फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपको जो भी डॉक्यूमेंट है वो सब चीज़ यहाँ पे फिलअप करना है, जैसे कि फाइल टाइप जेपीजी रहेगा और जो डॉक्यूमेंट रहेगा वो चार सौ से आठ सौ से चार सौ के बीच में रहेगा। ठीक है, और यहाँ पे आप लोगों का थंब का अंगूठा भी लगेगा, सिग्नेचर भी लगेगा, ये सब चीज़ अपलोड करना है। इसका Pdf आप लोगों को मैं नीचे प्रोवाइड कर दूंगा, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, तो इसी प्रकार के लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल के साथ बने रहिए। अगर वीडियो पसंद हो तो लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।